Assalamualaikum, Welcome to StudentTube, आज की इस लेक्टर में चेप्टर 3, Icom Part 1, Business Math, बुखे शाहिद जमाल की चेप्टर है, Interest and Annuities Question 3.26, Find the compound interest on Rs. 5,085% for 4 years तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, सबसे पहले हमने यहाँ पर फॉर्मल लगाना है, जो कि आपकी बुख में मौझूद है A is equal to B, और 1 plus R, पावर N है, ठीक है, So A is equal to P में आजाएगा 5000, 1 plus R में 5% है, तो 0.05, यानि कि इसे 100 से multiply करेंगे, N में आजाएगा 4, 5,000, So यहाँ पर हो गए 1.05 की पावर 4, तो हमारा answer आएगा 6077.53, ठीक है, अब हमने क्या करना है, compound interest निकालना है, तो इसको हम A minus P करेंगे, तो A है हमारे पास 6077.53, 0.53 minus P, 5000, तो कितने बचे, 1077.53, answer, ठीक है, अब है 3.27, find the compound interest of rupees 4,500 in 3 years at 5% per annum, तो same है, A is equal to, यहाँ पर भी P, 1 plus R, power N, so A is equal to, यहाँ पर P है, हमारे पास 4,500, 1 plus R है, हमारे पास 0.05, और N है 3, ठीक है, so same, 4,500, यहाँ पर यह हो गया 1.05 की power 3, तो हमारा आंसर आएगा 5209, 5209.31, तो अब यहाँ पर हमने compound interest निकालना है, find the compound interest, तो compound interest निकालेंगे हम, A minus P, A आया है हमारे पास, 5209.31, minus P है 4,500, तो उनों को minus करेंगे, answer आएगा 709.31, ठीक है, अब है 3.28, a man borrowed Rs. 1,600 for 8 years at 4%, compound interest, how much he have to pay, 1600 रुपे, इसने loan लिया था 8 साल के लिए, जिस पर compound interest था 4%, तो इसे कितने देने पड़ेंगे, तो यहाँ पर same formula लगेगा, A find करना है, P, 1 plus R, N, so P में आजाएगा 1600, 1 plus R है, तो 4%, 0.04, उपर N आजाएगा 8, तो यहाँ पर 600, multiply होगा 1.04 की पावर 8 से, तो हमारा answer आएगा यहाँ पर, 2189.71, answer, ठीक है, तो उमीद किरती हूँ, आपको यह question अच्छे समझ आ गए होंगे, मजीद एक से sizes and questions के लिए, चैनल को करें, subscribe, और साथ ही अपने classmate and friends से share भी जरूर करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, अलाँ हाफिज,